जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से और माँ के आशीर्वाद से ही फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हूँ। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके घर में भी आपको भय रहता है अकाल मृत्यु का, आपको रहता है भय कि घर में परिवार में किसी की भी कभी भी अकाल मृत्यु ना हो और उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। जैसे कि दिवाली आ रही है, धनतेरस वाले दिन का ये उपाय आपको बता रही हूँ। ये उपाय आपको धनतेरस वाले दिन ही करना है और इस उपाय को करने से आपके घर में कभी भी अकाल मृत्यु नहीं रहेगी। आपके घर में जो है यमराज का कोई भी ऐसा दूत नहीं आएगा जो आपके घर में किसी की भी मृत्यु करे। उसकी मतलब जब अकाल मृत्यु वो होती है जब हमारी उम्र से पहले ही मृत्यु हो जाए, जैसे कि कोई एक्सीडेंटल मृत्यु हो जाती है या कोई किसी वजह से बीमारी की वजह से हो जाती है, सडनली अचानक से कोई भी बीमारी होती है या फिर कोई हार्ट अटैक हो जाता है जिसकी उम्मीद ही नहीं होती है, वो पर्सन अचानक से बीमार हो जाता है और उसकी एक दो दिन में ही डेथ हो जाती है, तो इस मृत्यु को कहा जाता है अकाल मृत्यु। जैसे कि एक्सीडेंट में पानी में डूब के करंट लगना, ये सारी चीज़ें ही अकाल मृत्यु के उसमें आती है। अगर आपको भय रहता है कभी भी आपके घर में कोई भी अकाल मृत्यु ना हो, अगर हुई हुई है पहले तो उस चीज़ का भी बंधन हो जाए और वो चीज़ें दोबारा आपके घर में कभी भी ना हो, तो मैं आपके लिए ये उपाय, ये टोटका आपको ज़रूर करना है। और ये आपको जब करना है जब आपके घर में सभी लोग सो जाते हैं, रात के समय आपको ये करना है। सभी लोग, जैसे कि धनतेरस वाले दिन जो है यम का दीपक लगाया जाता है और यम का दीपक आपको लगाना है। इसमें आपको तेरह दिवे लेने हैं, तेरह जो है मिट्टी के दिवे आपको लेने हैं और जो है तेरह दिए ही आपको घर के बाहर लगाने हैं। मुख्य द्वार पर, अपने घर की जहाँ जहाँ भी घर का मुख्य द्वार है, गेट के बाहर आपको लगाना है और अंदर भी आपको घर के तेरह ही दीपक लगाने हैं। तो ये दीपक जो है आपको तेल के लगाने हैं, हमेशा लंबी बत्ती के ये दीपक लगते हैं, सरसों के तेल का ही यम का दीपक लगता है। और आपने जो है यमराज से प्रार्थना करनी है कि हमारे घर में कभी भी कोई भी अकाल मृत्यु ना हो और अगर किसी के ऊपर इस तरह का कोई भी संकट है तो वो संकट जो है आपके द्वारा हर लिया जाए और माता रानी की कृपा से हमारे घर में कभी भी अकाल मृत्यु ना हो। आपने हमेशा ही माता रानी को आगे करके चलना है, जिसके घर में माँ जगत जननी सदैव रक्षा करती है, आवाहन आपने उन्हीं का करना है और यमराज भी उनका कहा नहीं टाल सकते हैं तो माता रानी को आपने साक्षात आगे करके ही ये सारा कार्य करना है। माता रानी का आवाहन ज़रूर करिएगा और साथ में आपको जो है हनुमान जी का भी आवाहन करना है, गणपति जी का ध्यान करना है और ये प्रार्थना करनी है कि हमारे घर में कभी भी कोई भी अकाल मृत्यु ना हो और किसी भी तरह का कोई अकाल मृत्यु का भय हमारे घर के किसी भी सदस्य पर ना आए। ये दीपक आपको जब लगाने हैं जब जो है आपके घर के सभी के सभी सदस्य सो जाएं, आप लोग खाना पीना सब कुछ कर लें, उसके बाद ही घर के किसी एक सदस्य को जो है ये दीपक लगाने हैं। अगर घर की गृहिणियाँ लगाती हैं तो और भी उचित होता है। अगर आपके घर में जैसे कि कोई और बच्चे लगाना चाहते हैं, बच्चों से भी आप लगा सकते हो, घर के बड़े लगाना चाहते हैं बड़े भी लगा सकते हैं। तो ये दीपक आपको ज़रूर लगाने हैं, इनको भूलना नहीं है। अगर हो सके तो इसके अंदर जो है एक एक लौंग भी आपको ज़रूर रखनी है। इससे भी आपके घर का जो है रक्षा कवच रहता है, सुरक्षा बनी रहती है और यम का कोई भी किसी भी तरह का कोई ऐसी स्थिति आपके घर में नहीं होती है जो आपके घर में जो है अकाल मृत्यु बन करने का कारण बने। तो ये उपाय आपको धनतेरस वाले दिन करना है और शाम के समय, रात के समय ही ये उपाय होता है। तो ये उपाय इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो भगत जो है हमारी वीडियो को रोज़ देखते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। अगर आप बीमार रहते हो, अगर आपके घर में जो है बहुत ज़्यादा लंबे समय से बीमारियां चल रही हैं, तब भी आपको ये दीपक ज़रूर लगाने चाहिए। सभी लोग लगाते हैं, तो जो लोग जो हैं बीमारी या फिर किसी तरह की समस्याओं से जूझ रहे होते हैं उनको भी ये दीपक ज़रूर अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा लेने चाहिए, ताकि हमारे घर में किसी भी तरह का, क्योंकि जब हमारे घर में जो है इस तरह की बीमारियां होती है या टेंशनें होती हैं तो तब भी हमें जो है अकाल मृत्यु का भय बना रहता है। तो ये भय भी अपने आप ही ख़त्म हो जाता है माता रानी की कृपा से। तो आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और Maa ke इस प्यारे चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें। चलिए, जय माता।